Public speaking का स्वरूप कैसा हो? Quality structure for public speaking. हमें कहीं छुट्टी पर जाने का प्लान बनाना है तो सबसे पहले हम क्या तय करेंगे? कौन से कपड़े पहनने हैं, बस से जाएंगे या ट्रेन से, साथ में क्या क्या ले जाएंगे, ये सोचते हैं। या फिर छुट्टी पर जाने का सोचते ही हम सबसे पहले हम कहाँ जाना है ये सोचते हैं। बेशक सबसे पहले हम कहाँ जाएंगे ये तय करते हैं। इसी तरह जब भी हम जनसंवाद करते हैं तब कैसे बोलना है, यहाँ से शुरुआत ना करते हुए हमें क्या बोलना है, यहाँ से सोचने की शुरुआत करनी चाहिए। इससे जनसंवाद का हेतु स्पष्ट हो जाता है। उसके बाद आपके सामने जो श्रोतागण प्रेक्षक है वह कौन से स्तर से है, उनकी उम्र क्या है, स्त्री है या पुरुष है, ये बात पहले सोचे। जनसंवाद के बाद लोगों में कौन से बदल होने की अपेक्षा है, इसका ध्यान रखना भी उतना ही जरूरी है। मेरा इंटरव्यू है तो मुझे जनसंवाद करना ही है। कॉलेज के समारोह में बोलना है या फिर ऑफिस में प्रेजेंटेशन देना है, ये सोचकर जनसंवाद के लिए तैयार ना हो। भाषण लिख लिया और सीधा पढ़ने लगे, ये भी ना करें। इससे संवाद बहुत ही बनावटी लगेगा। तो चलिए अब हम बताते हैं जनसंवाद का सही तरीका, जनसंवाद का एक सर्वमान्य स्वरूप। उसमें एक प्रस्तावना। प्रस्तावना, क्या बोलना है, प्रेक्षक कौन है, ये सोचकर प्रस्तावना तैयार की जाती है। प्रस्तावना हमेशा छोटी, समझाने में आसान और उसी विषय से संबंधित हो। प्रस्तावना बहुत कठिन और समझने में सहज ना हो तो आपके प्रेक्षक शुरू में ही रुचि खो देंगे और आगे आपको सुनना पसंद नहीं करेंगे। 2. विषय का परिचय। प्रस्तावना और विषय का परिचय एक ही नहीं होता। प्रस्तावना से आप मुख्य विषय की ओर बढ़ते हैं और श्रोतागण को विषय के लिए तैयार करते हैं। प्रस्तावना के बाद धीरे धीरे आसान भाषा में अपने विषय का परिचय दें। 3. विषय की रचना।
हमारे विषय के बारे में समाज के अलग अलग दृष्टिकोण स्पष्ट करें। इससे आपके सामने जो भी श्रोतागण बैठे हैं उन सब के विचारों का आपने आदर किया है, ऐसा संदेश उन तक पहुंचता है और फिर सबका ध्यान केवल आपकी तरफ रहता है। 4. स्वयं के विचार। सबके विचारों का आदर करने के बाद अब आप अपने विचार समझाइए। आपके विचार ऐसे क्यों हैं और समाज पर, व्यक्ति पर, श्रोतागण पर आपके विचारों का किस प्रकार परिणाम होगा वह भी बताना ना भूले। 5. भाषण का सार। संवाद के पूरे होने पर आपके बातों का निष्कर्ष क्या है, ये वक्ता को पता होना जरूरी है। मान लीजिए कोई वक्ता कंप्यूटर की शिक्षा के बारे में बोला हो तो अपने प्रेक्षकों में से कुछ लोग कंप्यूटर का क्लास लगाएं या अपने परिवार के लोगों को कंप्यूटर सीखने के लिए भेजे, ये उसका निष्कर्ष होगा। समापन। जिस तरह से आपने प्रस्तावना छोटी और सहजता से की थी, उसी तरह से भाषण का समापन करें और अपने श्रोताओं को प्रेरणा जरूर दें। इसके बाद अगर आप कहीं भी जनसंवाद कर रहे हो तो इन बातों का ध्यान जरूर रखें। इससे जनसंवाद अधिक प्रभावी होता है।